रोजाना mandi bhav के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं। सभी किसान, व्यापारी और आड़ती भाइयों को राम राम। भाइयों, आज दिन है वीरवार और तारीख है 30 नवंबर 2023। आज सुबह बादल छाए रहे। गूगल वेदर रिपोर्ट के अनुसार कल भी बादल छाए रहने की संभावना है। भाइयों, मंडी में नए आलू की आवक हर दिन बढ़ोतरी पर है और बाजार नीचे की तरफ जा रहा है। अभी मार्केट में जो नया आलू आया है वह थोड़ा कच्चा होता है, जिसका ठहराव कम रहता है, इसलिए हर दिन ज़रूरत के हिसाब से और उठाव के हिसाब से जब माल ज़्यादा होता है तो बाज़ार निश्चित है कि वह नीचे की तरफ ही रहेगा। नए आलू का बाज़ार नीचे आने के कारण अब पुराने आलू में आगरा जैसे माल की डिमांड बहुत कम रह गई है। पुराने आलू में आजकल चिप्स सोना आलू की डिमांड फिर भी कुछ अच्छी देखने को मिल रही है। ज़्यादातर होटल में और शादियों में चिप्स सोना आलू की डिमांड रहती है और यह एक कारण भी है कि चिप्स सोना आलू आज भी नए आलू के मुकाबले 50 से 100 रुपये तेज चल रहा है। नए आलू के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं आड़ती भाई से।
आलू सात रुपए किलो बिक रहा है।
आलू सात रुपए किलो जी। नए आलू जी?
हाँ,
नए आलू लोकल माल आया बाबू जी अपने पास।
लोकल आलू चल पड़ा है सात से लेके आठ रुपए तक।
सात से आठ रुपए किलो जी।
हाँ।
आज आलू आगरा का बाजार रहा 250 रुपये से 280 रुपये कट्टा। प्याज में भाइयों हर दिन का उतार चढ़ाव जारी है। कभी प्याज तीन रुपये ऊपर तो कभी तीन रुपये नीचे रह जाता है। यह उतार चढ़ाव अभी आगे भी इसी तरह चलता रहेगा। कल प्याज में पाँच रुपये से चार रुपये की तेज़ी रही थी, तो आज प्याज में दो तीन रुपये की गिरावट भी सुनने को मिल रही है। प्याज के कुछ शुरुआती दाम आज इस प्रकार से रहे। प्याज चोपड़ा तीस रुपये से तैंतीस रुपये किलो और नया प्याज अलवर वाला बीस रुपये से चौबीस रुपये किलो। लहसुन की आवक भाइयों सोमवार के दिन अच्छी रहती है और सोमवार के दिन ही लहसुन की बोली होती है। लहसुन के बाजार भाव के लिए और लहसुन की बोली के लिए आप हमारी कल वाली वीडियो ज़रूर देखें। सोमवार की रिपोर्ट के हिसाब से ही आप पूरे सप्ताह का बाजार मान कर चलें। भाइयों, यह था आज करनाल मंडी में आलू, प्याज और लहसुन का बाजार भाव वीडियो भाग एक। अगली वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। इस वीडियो से जुड़ा अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।
सभी किसान, व्यापारी और आड़ती भाइयों को राम राम। भाइयों, फल व सब्जियों के ताज़ा भाव की जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके।